कुछ प्रोडक्ट्स होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव तो नहीं होते बट आपके घर को काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत बना देते हैं। तो चलिए आज मैं आपके लिए लाई हूँ कुछ ऐसे चुनिंदा प्रोडक्ट, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आता है मेरा फेवरेट, जो कि ना मेरे ब्रदर ने मुझे गिफ्ट किया था, वो भी आज से तीन साल पहले। जी हाँ, ये है फ्लावर स्टैंड प्लांटर, जो कि आपको सेट ऑफ थ्री में अब आराम से मिल जाएगा। मेरा बहुत पुराना और काफ़ी अच्छा भी चल रहा है। एंड जो इसका ये जो पूरा का पूरा स्टैंड है ना, काफ़ी ज़्यादा स्टर्डी एंड हैवी भी है। इसके साथ आपको ग्रिप भी मिल जाएगी, तो आपके प्लांट्स के गिरने का कोई डर नहीं है। बट आपको इसमें एक चीज़ की जो सबसे ज़रूरत है ना ध्यान रखने की, वो है रस्ट। जी हाँ, जितना हो सके अगर आपका हो पाए ना तो प्लांटर प्लेट इसके नीचे रखिएगा, और अगर हो सके तो आर्टिफिशियल प्लांट इसके अंदर रखेंगे ना तो सही रहेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं मेरा रेस्ट इसमें बहुत ज़्यादा लगा हुआ है, क्योंकि मैंने इसी के अंदर फ्लावर को पानी दे दिया था and that's my mistake. Otherwise quality अच्छी है, सब कुछ मेंटेनेंस पे डिपेंड करता है। एंड ये मुझे पड़ा था उस टाइम वन पीस नाइन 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 का, बट आपको set of three with different size अब फोर्टीन ट्वेंटी नाइन के आराम से अमेजोन में मिल जाएंगे। बहुत खूबसूरत लग सकते हैं, आप अपनी बालकनी में रख सकते हैं, आप अपने लिविंग रूम में रख सकते हैं, कहीं पर भी रखिए, ये हमेशा ही Beautiful लगेंगे। एंड ये डिफरेंट कलर्स में अवेलेबल है। अगर आप मुझसे पर्सनली पूछे तो definitely I prefer this one for you. जो अब आते हैं, इसमें जो लिखा है वही मैं आपको बता रही हूँ, silk pillow cushion cover. Although ये सिल्क नहीं है बट ये डेफिनेटली बहुत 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 ज़्यादा खूबसूरत है। ये पिंक कलर में है एंड ये सेट ऑफ टू है, eighteen is to eighteen. I will suggest you, अगर आप अपने सोफे के लिए, अगर अपने बेड के लिए ना कभी भी कोई साइज़ ले तो एटीन इज टू एटीन अपने सोफे के लिए लें एंड ट्वेंटी इज टू ट्वेंटी अपने बेड के लिए लें, क्योंकि sixteen is to sixteen I realise काफ़ी छोटा हो जाता है। एंड इसका कलर काफ़ी खूबसूरत है, ये पिंक कलर में है एंड इसमें ना पोल्का डॉट्स छोटे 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 बने हुए हैं विद गोल्डन कलर, जो कि काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। एंड जिप की detailing is very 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 good. मैं आपको ये ना डेफिनेटली सजेस्ट करूंगी। एंड इसमें कलर बहुत ज़्यादा अवेलेबल है, आपको येलो चाहिए, आपको ग्रीन चाहिए, आपको ब्लैक चाहिए। एंड टू एटी थ्री में I think it's a nice deal and काफ़ी क्लासी लगते हैं, काफ़ी एक्सपेंसिव लगते हैं। मैं अगर आप अपने सोफ़ा के लिए लेना चाहते हैं तो आप एटीन इज टू एटीन लीजिए, एंड अगर आप अपने बेड के लिए लेना चाहते हैं ना तो I will suggest rather than eighteen is to eighteen, twenty is to twenty जाइए, तो ये काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगेंगे। I am sure आप अग्री करेंगे मुझसे, जहाँ पर भी हमें ना ये स्टैचू दिखते हैं ना बुद्धा के, वहाँ पर कामनेस एंड पीस ना खुद ही आ जाता है। तो इसीलिए मैंने लिया था ये एक बुद्धा सेरेमिक प्लांटर। ये सेरेमिक प्लांटर आपको पड़ेगा थ्री ट्वेंटी वन रुपीज़ में एंड ये काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। एंड अकॉर्डिंग टू साइज़ ना इसके रेट्स फ्लक्चुएट होते हैं। तो मुझे काफ़ी पसंद आया था। अगर इसमें आप बहुत ही प्यारा प्लांट रखेंगे या फिर आप आर्टिफिशियल प्लांट भी रखेंगे ना, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगेगा ये। तो अब आता है ये मेरा बहुत ज़्यादा फेवरेट झरोका स्टाइल मिरर। यस, एंड ये ना मैंने लिया था अमेज़न से नाइन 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 रुपीज़ का एंड इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है अकॉर्डिंग टू प्राइस कि बहुत अच्छा भी लगता है। अगर आप इंस्टाग्राम स्टोर्स में कहीं पर भी जाएंगे ना तो ये बहुत ज़्यादा आपको एक्सपेंसिव मिलेंगे। इसकी अनबॉक्सिंग मैंने इंस्टाग्राम में अपने शॉर्ट्स में दिखाई थी, पर इसके बारे में मैंने डिटेल में बात नहीं की थी। जो इसका पूरा का पूरा काम है काफ़ी हैवी लकड़ी का है एंड आगे ना आपको शेल्फ मिल जाएगी, बहुत छोटी शेल्फ है, बहुत बड़ी नहीं है। वहाँ पर आप इस टाइप का छोटा सा प्लांटर रख सकते हैं, हैंगिंग प्लांटर रख सकते हैं। ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि आप अगर घर पे रखेंगे ना तो काफ़ी ज़्यादा रिच वाइब देगा एंड इसमें जो काम कर रखा है वो भी काफ़ी अच्छा है, काफ़ी ज़्यादा विंटेज वाइब दे रहा है। मेरे घर में आपको बुद्धा स्टैचूज बहुत सारे मिल जाएंगे and I am obsessed with them. So उनमें से एक है ये। अभी ये बेसिकली ये कलर अवेलेबल नहीं है, पर बहुत सारे डिफरेंट कलर्स अवेलेबल है, मैं आपको लिंक दे दूंगी। तो ये आप कहीं पर भी रख दीजिए। मैंने इसे अपनी शेल्फ में रखा है, पीछे मैंने एक लाइट लगा दी है, छोटा सा लैंप लगा दिया है, तो रात को ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है। एंड इसकी भी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है एंड हैवी नहीं है, पर देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी वाइब देता है एंड काफ़ी काम इफेक्ट देगा आपके घर में। I will suggest you, अगर आप इसको किसी शेल्फ में रखते हैं ना तो एक काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगने वाला है। ये जो वॉल ब्रैकेट्स है ना, I am obsessed with them because ये आपके पूरे के पूरे रूम की ना लुक चेंज कर देता है। तो ये मैंने वॉल ब्रैकेट मंगवाए थे अमेज़न से for six forty nine rupees and इसके ऊपर मेरे जो फ्लोटिंग शेल्फ है वो मैंने मुफ्त की ली है अपने कारपेंटर्स भैया से, क्योंकि यहाँ पर कंस्ट्रक्शन चल रहा था तो मुझे मिल गई। आप भी कुछ ऐसा बना सकते हैं with the help of wall brackets and ये बहुत ज़्यादा रूम ना एक्सपेंसिव लग रहा है just because of this wall shelf. पूरी वीडियो आप डेफिनेटली रूम मेकओवर की चेक कर सकते हैं मेरे चैनल पे and this is must buy, definitely try this wall decor at your place. Next आता है ये आर्टिफिशियल हैंगिंग प्लांटर जो कि मैं DIY स्टोर से भी लाई थी and I was so obsessed with this one कि मुझे एक और मंगवाना था, तो मुझे ये अमेजोन में आराम से मिल गया एंड ये मुझे पड़ा है थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ का एंड ये काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगता है एंड इसमें जो प्लास्टिक यूज़ किया गया है वो भी काफ़ी अच्छा है, बिल्कुल नकली नहीं लगता। Just because of that I was like मुझे ये एक और ले लेना चाहिए एंड ये काफ़ी, आप अगर आप इसको कहीं पर भी रखेंगे ना ये काफ़ी ज़्यादा नेचुरल लुक देगा एंड काफ़ी ज़्यादा ना आपके प्लेस को खूबसूरत बना देगा। अगर आप भी कोई हो ना जो मेरी तरह बोर हो गई अपनी पुरानी अलमीरा से एंड उनके पुराने हैंडल से। तो आप भी कुछ इस टाइप के नॉब्स ना ट्राई कर डेफिनेटली कर सकते हैं। ये आपको ईजिली अमेज़न में मिल जाएंगे एंड ये ना बहुत अच्छे कलर में थे और जो क्वालिटी है अकॉर्डिंग टू प्राइस मुझे काफ़ी अच्छी लगी। अगर आपके पास भी कोई पुरानी अलमीरा है and you want to give them a makeover तो आप इन टाइप के नॉब्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। एक्सपेंसिव भी ज़्यादा नहीं, अगर आप एक्सपेरिमेंट भी करना चाहते हैं ना तो अगर आपको ये 300 के अंदर मिल रहे हैं तो it's a fair deal and you can definitely try. And अगर ट्राई करें तो do let me know. अब आती है बारी multipurpose ceramic chest with 3 drawers की। ये बहुत ही प्यारा है। इसमें क्या कर सकते हैं, इसको आप अपने किचन में रख सकते हैं। अगर आप चाहें इसमें आप अपनी छोटी छोटी ज्वेलरी रख सकते हैं, अपनी रिंग्स रख सकते हैं। काफ़ी अच्छा लगता है, काफ़ी क्यूट सा लगता है। एंड इसमें जो वुड एंड सेरेमिक यूज़ किया गया है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। एंड ये जो वुड है ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा पर्सनली एंड इसका डिज़ाइन ने मुझे काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट किया। एंड अगर आपको ये डिज़ाइन नहीं पसंद, मैं आपको 2-3 डिज़ाइन दे दूंगी, आपको नीचे लिंक दे दूंगी and you can try them. You can keep it anywhere, it will enhance your place. पहले मैंने इसे किचन में रखा था एंड अब मैंने इसे अपनी एंट्रेंस में रखा है एंड मुझे ट्रस्ट मी ये काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। जो नेक्स्ट है वो है multi colour containers from Chumbak and ये ना बहुत ही पतला सा इसका जो, अ, मटेरियल है बहुत पतला है। I don't know what material is this, but ये मेरे स्टोरेज में काफ़ी ज़्यादा काम आते हैं, मुझे काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। इसका डिज़ाइन, इसका कलरफुल जो पूरा का पूरा ना वाइब है मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। इसमें मैं कुछ भी स्टोर करती हूँ, जो चीज़ें इधर उधर पड़ी रहती है ना, तो ये मेरा एक स्टोरेज का काम करता है। एक मैं यहाँ रखती हूँ, एक मैंने किचन में रखा है, तो ये मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा था। एंड चुंबक में सबसे सस्ती चीज़ I think यही थी। अभी मुझे इसका लिंक नहीं मिल रहा, पर जैसे ही मिलेगा definitely I will give you. But ये काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं एंड सेट ऑफ 2 है। ये अंडर मुझे 700 सेट ऑफ 2 पड़े थे। So yeah that's it for today's video. मिलती हूँ आपको अगली वीडियो में बहुत बहुत जल्दी। एंड मैं पूरी की पूरी रिकॉर्डिंग कर रही हूँ विदाउट माइक, मेरा माइक ख़राब है, आई एम सॉरी अगर आवाज़ में थोड़ा सा दिक्कत हो। तो see you super duper soon. And अगर आप वीडियो देखते हैं तो please do consider subscribe, like and share. Bye and take care.